प्राणों की रक्षा करना मेरा करता वे हमारे प्राणों की रक्षा का पूरा श्रेव पंडित रामा कृष्णा को जाता है पंडित रामा कृष्णा कदाचित आप इस अपमान पर मौन रह सकते हैं परन्तु हम नहीं आप अभी इसी खण दर्बार से बाहर चले जाएए पंडित रामा कृष्णा हुए समझ में नहीं आथा यदि हमने आप पर आविश दिखा दिया तो तो आपको हम पर आविश दिखाने की क्या बश्यक्ता थी तो आपको हम आपके मित्र हैं पर हम तो हम आपके महाराज भी तो हैं यदि महाराज मुझे अपना मित्र समझते से बाहर चले जाएए इट दिखा कर दर्भार से जाने पर विवस कर दिया आपने महाराज हमें कभी आपको अपना मुख नहीं दिखाऊंगा कभी नहीं दिखाऊंगा महाराज कृष्ण देवराय पदार रहे हैं महाराज कृष्ण देवराय की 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 गुरुवर पंडित रामा कृष्ण नहीं आए नहीं महाराज बुद्धी भरष्ट हो गई है पंडित्रामा किष्णा की महाराज। हमने उन्हें समझाने का इतना प्रहतन किया, इतना प्रहतन किया। किन्तों उसमझने को तैयार ही निया, महाराज। महाराज, हमारी एक राय है। घ्रिपया, आप अबदुल्ला को साफ साफ मना कर दीजिए कि आपको उसकी चुनोती स्विकार नहीं है। किरमा भाराज। नहीं, गुरुबर। जो चुनोती हमने एक बार स्विकार कर ली, उससे पीछे नहीं अट सकते। और यदि किसी को ऐसा प्रतीत होता है, यह उसकी सहायता के बिना आम किसी चुनोती में उत्तीर नहीं हो सकते। तो यह भूल है उसकी। क्योंकि हम अपने आप में पूर्ण रूप से सक्षम हैं। एक था राजा, दो थी रानी, भार गया राजा, खतम कहारी। राजा था बोला बाला, पढ़ गया उसका अब्दुल्ला जैसे कहानी बास से पाला। कसम किस्मत के चमकते सितारों की, कसम आप जैसे बेचारों की, वक्त को नावर जाया करते हुए। पाच्छा सलामत चुनोती शुरू की जाए। अगर आप तयार हैं, तो… रुकिये। रुकिये। विजयनगर के राज दर्बार का दर्बारी होने के नाते, मैं पंडित रामा कृष्णा, आपकी धी गई चुनोती को स्विकार करता हूँ। लेकिन हमने तो चुनोती पाच्छा सलामत को दी है। नहीं। आपने ये कहा था कि राज दर्बार का कोई भी दर्बारी आपकी चुनोती स्विकार कर सकता है। कहा था ना। और इसलिए मैं आपकी चुनोती स्विकार करता हूँ। और आपको पराजित करके भी दिखाऊंगा। महाराज। महाराज। महाराज पोलिये मुझे इस चुनौती सुरिकार करने की अनुमती प्रदान करें महाराज अनुमती बात में देंगे पहले ये बताए कि दर्बार आने का समय मिलके आपको हमें तो लगा था कि आप आएंगे ही नहीं कैसे नहीं आता महाराज आपसे छोटा हूँ, रूट सकता हूँ आपसे लेकिन तो संकट में आपका साथ नहीं छोड़ सता ना पंडिज रामा कृष्णा कलत फैमी के साय से भार निकलियो और देखिये मैंने एक एक करके इस दर्बार में सब को पराजित कर दिया है या तक के बाक्षा सलामत को भी वह आप कोंसे दीसमार कहा हैं? सोच लीजे, क्यों भरे दर्बार में अपनी हसी उडवाना चाहते हैं? हसी तो उड़ेगी, अवश्य उड़ेगी किन तो मेरी नहीं आपकी और नजाने क्यों आपको देखकर मुझे प्रतीत हो रहा है कि मुझे चुनोती स्विकार करता देख आपके तो तोते उड़ गए तोते नहीं मौतरम, कववे उड़ेंगे और उभी आपके हाँ तो दीख लेते हैं कि आप मेरे कववे उड़ाते हैं या मैं आपके तोते ठीक है, मन्जूर है आप इनकी बातों में मताईए चलिए, राजी अभी शिक करना है ऐसे तो आप शदैव से दावा करते आए हैं कि आप संसार के सर्वश्रेष्ट कहानिकार हैं आप अपनी कहानी सुनाने की कला से सामने वाले से कुछ भी करवा सकते हैं कि न जाने क्यों जबसे मैंने यह 1913 स्विकार की है तबसे आप भैभीत लग रहे हैं महराज, कदापी इन्हें ग्याद नहीं है कि विजयनगर के सिहासन पर सीह विराज़ान होते हैं भैभीत चुहे नहीं और ठीक है ठीक है राज्याभिशेक करवा लीजिए खिंतु विजानगर की प्रजा तो यही कहेंगे ना कि विजानगर के सिहासन पर एक डर्पोग रक्ति आसीन है और एक बात देखिए राज्याभिशेक होने के बाद सबसे पहले आपको मुझे इस संसार का सर्वष्ट्रेष्ट कहानिकार की उपादी देनी होगी वही उपादी जो आप स्वाहिम के लिए महाराज से मांग रहे थे बोलिए आप और इस संसार के सर्वष्ट्रेष्ट कहानी बाद हाँ, इस संसार का सलवश्वेश कहानी बाज मैं हूँ, और कोई नहीं है कसम इस प्रतियोगिता में लगने वाले हिम्मत की, कसम आपको हरा कर दिखाने वाले साहस की जूट नहीं बोलूगा सिद्ध कीजिये, तो मानू सुने आप मेरी तरफ देखिए, इनकी बात में मत है चले आप राज्य अभिशेक करेए चले अप इसमें उताबले, क्यों ओ रही है राज्य अभिशेक किह परवाना है या आपने करवाना है तक आप इनकी बात मान लीजै और मस्तकपर राज-मकुत के साथ साथ कलाईयों में चूणियां भी पहल लीजे, कभी अब तो मैं राज्य अभिशेख तभी करवाऊंगा, जब आपको इस भरी सभा में हराऊंगा आप मुझे हरा नहीं पाएंगे, और मैं आपको जीतने नहीं दूँगा, बोलिये चुनोतिक स्विकार है ने, ने, आप इंकी बातों में मता ही, आप मेरी सुनी, आप चलिए, चलिए हमरा आप अपनी पुद्मी की सलाही मानिए, ये जैसा बोलें, वैसा ही कीजिए, क्योंकि आपको देखकर लगता नहीं है कि आपके बीतर नेडने लेनी की शक्ती भी है बस, मुझे मन्जूर है, मुकाबला होगा, अभी होगा फस गया, मन्जूर है, अब इस भरे दरबार में दो शन्मे में आपको पराजित कर दूगा और एक, ऐसा किस्सा सुनाओंगा, ऐसा किस्सा सुनाओंगा, यह आप जीत नहीं पाएंगे पढ़ले द्राम कृष्णा ना, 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 इस बार किस्सा आप नहीं सुनाएंगे इस बार किस्सा मैं सुनाओंगा मैं कहानी माज़ू, मैं किस्सा सुनाता हूँ, किसिया किस्सा सुनता नहीं हो अब ये क्या बात हो ये अब्दुल्ला जी देखे, आपने किस्से सुनाए और लोगों को पराजित किया किन्तु आप कितने योगे हैं, ये तो तभी सिद्ध होगा जब किस्सा भी आप सुने और सामने वाला पराजित भी हो जाए अरे तभी तो आप बनेंगे संसार के सर्वश्रेष कहानीकार नेधा स्विकार कर लीजे, कि आप केवल कहानी सुनाने में सक्षम है, सुनने में नहीं है आपने कहानी सुना सुना कर लोगों को हसाया, डुलाया, उल्लू बनाया इन्तु अब मैं आपको चुनौती देता हूँ कि मैं आपको एक ऐसा किस्सा सुनाऊंगा कि आप अपने स्थान से उठकर, उचल कर, यहां से भाग खड़े होंगे अरे, वा, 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 पंदी जावा किजना, हमने तो भागताना नहाएगा इन्हें बारकर कितरे हैं, उचलते में देखकर, फुदक फुदक कर, फुदक फुदक कर बस कसम इजद के चनाजे की, मेरे जीत के बाजे काजे की, कसम खाके कैदा हूँ आप अपनी एडी चोटी का जोर लगा दीजी, लेकिन मैं अपने स्थान से हेलूंगा नहीं साज को आज क्या, अब इस सिद्ध हो जाएगा, जिन तु स्मरण रहे यदि आप अपने स्थान से हिले, डूले, उचले या कुछ भी किया तो महराज का राजपाट, महराणी का हार, गुरुवर का निवास्थान और उनका धन, सब कुछ लोटाना पड़ेगा मर्दू रह नाला तुम मुझे हरा दो ये तुम में धन नहीं तुम जैसे कितने भी आजाये, ये किसी से कम नहीं और अगर मैं जीत गया, तो आपको अभी के अभी कारागा जाना होगा स्वीकार है, आसन ग्रहन करें अरे-अरे वहां कहां है आप अभी तक महराज बने थोड़ी नहें वहां तो मेरे महराज ही आसीन होंगे आप दोनों तब तक यहां आसन ग्रहन करें अध्यान रखेगा, उचलिए गामत, आए सिवान नहींदा आप आज जैश्रीरा यह के हिनाई सब ही कहु माथा, चलेओ हरशी ही धरूर गुना था अर्थाथ हनुमान जी श्रीराम जी के चड़नों में शीष नवाकर उनका आदेश पाकर माता सीता की खोज में उड़ते वे पहुँच गए लंका बजाने श्रीराम नाम का डंका बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे करिसोई रूप गएउपुनी तहवा बन अशोक सीता रह जहवा अर्थाथ माता सीता की खोज में अशोक वाटिका पहुच गए हनुमंत और सीता मैया को देखते ही पहचान गए तुमंत देखकर सीता मैया की सूरत अनूठी उन्होंने सामने रख दी श्री राम जी की दी हुई यंगुठी इस प्रकार हनुमान जी ने किया सीता मैया से भेट चड़ गए व्रिक्ष पर भूके पे चलेउ नाई सिरु पैठेउ बागा फल का एसी तरुत तौरे लागा रहे तहां बहु भट रखवारे कचु मारे सी कचु जाय पुकारे खाने लगे फल व्रिक्ष से तोड़कर हनुमंत देखते ही रावन के सैनिक आ गए तुरंत सबको मार भगाया बजरंग बली ने ततक्षन सूच ना मिली क्रोध से गरजा रावन उसने बुलाया अपने पुत्र मेगनात को जिसके पास था भ्रह्मास्त्र जिसने किया था देवराजिंद्र को परास्त बजरंग बली पर सारे अस्त्र सश्त्र हुए विफल तो उन्होंने चला दिया बजरंग बली पर भ्रह्मास्त्र भाराज भ्रह्म अस्त्र तेही साधा कपि मनकीन विचार जोना भ्रमसर मानऊ महिमा मिटई अपार भ्रमास्त्र को आते देख अपनी ओर मन में किया विचार यदि नहीं रखा भ्रमास्त्र का सम्मान महिमा मिटेगी अपार रखते हुए भ्रमास्त्र का सम्मान स्वयम रस्षी से बंद गए हनुमान लाया गया उन्हें रावन के सामने उन्होंने पूछा ये किस स्वानर को भेजा है श्री राम ने अब दुल्ला जी आप रावन है ना ना ऐसा मान लीजिए कि आप है रावन और मैं हूँ हनुमान अब रावन के दर्बार में क्या हुआ इसका कौन लगा सकता है हनुमान हनुमान जी ने प्रभू श्री राम का संदेश दिया कि माता सीता को भेज दिया जाए उनके साथ सा समान किन्तु फिर से रावन ने कर दिया बजरंगबली का अपमान कपी के ममता पूँच पर सब ही कहूं सा मुझाई तेल बोरी पट बांधी पुनी पावक देहु लगाई अर्थात आदेश दिया रावन ने कि आग लगा दी जाए पूँच में हनुमान की आखिर पूँच तो होती है सूचक एक वानर के सम्मान की क्यों सत्य बचन लपट बहु कोटी कराला बुलो शी राम चंदर की ये श्री राम चंदर की ये श्री राम चंदर की ये दियावर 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 राम चंदर की हाँ हेए अजी बचाओ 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 हाँ हाँ चमा करना अगमी तनी कदिक भड़ गई थी चमा करना हा किन्तो ये क्या आप तो उसी भाती पराजित हो गए जिस भाती तब सब हनुमान जी से पराजित हो गए थी आपने तो कहा था आप अपने स्थान से हिलेंगे भी नहीं किन्तो देखिए आपका स्थान तो आपसे अत्यंत दूर है क्यूं महराज, जो व्यक्ति स्वैम को संसार का सर्वश्रेश कहानी किस्सा वर्णन करने वाला घोशित कर चुका है वो आज किसी और के सुनाए किस्से में इतना खो गया कि चुनौती हार बैठ स्वैम को अजेर कहने वाला आज पराजित हो गया महराज पांडित रामा कृष्णा जिस इंसान ने आपके बाच्छा सालामा की इजद अफसाही में कमी की उस इंसान की जिंदगी फणा होने से बचाने के लिए आप ने प्री जान की परवानी की मेरी आप से कोई व्यक्तिगत शत्रुता नहीं है मैं आपके विरुद्ध नहीं हूँ मेरा विरुद्ध आपकी सोच से है आपके लोब से है, आपके छल से है शमा करना मैं आपसे तनिक निराज भी हूँ क्योंकि आप जैसा हद्भूत कलाकार जिसके पास एक ऐसी कला है जो सम्भवतर संपूर्ण विष्व में किसी के पास नहीं होगी वो लोब में आकर ऐसा कृतिकर बैठा कि जिस महराज ने उसे इतना सम्मान दिया उसने उन्ही के साथ छल किया पस पंदित रामा कृष्णा हम समझ गए हैं कि हमने जो कुछ भी किया गलत किया हमने अपने उनर का गलत इस्तिमाल किया आप सब के हम दोनों गुनेगार है बात्षा सलामत उसा के तो हमें माफ कर दीजेगा मैं आपको आपका राजपार्ट वापिस करता हूं राजगुरू को उनका घर, उनका धन और महारानी को उनका हार दी महाराच ये सब तो ठीक है किन्तो ऐसे लोभी व्यक्ति को दंड़ वश्य मिलना चाहिए महाराच इसने हम सब के साथ छल किया है ये कप्टी है, पाखंडी है आप दोनों ने जो किया उसके लिए आप दंड के पात्र अवश्य थे परंत दो कारण है जिसके कारण हम आपको दंड नहीं देंगे पहला ये कि आपको अपनी भूलगा आभास हो गया है और दूसरा और प्रमुख कारण अभी अभी पंडित रामा कृष्णा ने यहां कथा वाचन का इतना सुन्दर उदारन प्रस्थुत किया है जिससे हमारा चित अत्यंत प्रसन्द हो गया है अब ऐसे प्रसन्द चित में हम किसी को दंडित नहीं करना चाहते परंतु हाँ आपको एक परामर्ष अवश्य देंगे अब्दुल्ला जी भविश्य में कभी ऐसा मत कीजेगा पाक्षा सलामत मैं कसम खाता हूँ ऐसा आप कभी भी नहीं होगा आप आप हम दोनों को इजाज़त दीजे यहां से जानेगी सैनिक अपने साथ सैनिकु की एक टुकडी लेकर जाओ और अब्दुल्ला जी और उनकी धर्म पत्मी को विजयनगर की सीमा तक सा सम्मान छोड़ करा शुक्रिया पंडित रामा कृष्णा अद्भुत हमसे अभी रुष्ट है यदी हैं भी तो अदिकार है आपका यदी हो सके तो अपने महराज क्षमा मांग सब तो अपने महराज आप क्षमा नहीं मांग सके परनत एक मित्र तो अपने मित्र से क्षमा मांग सकता है ना क्षमा कर दे मित्र है महराज पंडित रामा कृष्णा महराज आज आपने कथा वाचन की जिस कला का यहां प्रदर्शन किया है उससे आम सब गद गद हो गए सत्य कहें तो आज आपको पुरस्कृत करने का मन करता है बताइए क्या पुरस्कार चाहिए आपको हराज आज मैं आपसे अवश्य कुछ मांगूँगा किन्तु वो मांगने से पूर्व आपको मुझे वचन देना होगा कि मैं जो भी आपसे मांगूँगा आप उसके लिए ना नहीं कहेंगे पंडेत रामा कृष्णा आपको हमसे वचन लेने की क्या वश्यकता है हम आपको बिलकुल भी ना नहीं कहें मांगेए क्या पुरस्कार चाहिए माराज मैं अपनी कर्म भूमी विजय नगर त्याग कर अपनी जन्म भूमी अपने गाहों तेनाली सदैव के लिए वापस लोट जाना चाहता हूँ आप कर्म प्र ठार चाहिए